कि अब इस लाइब के साथ मैं हूं प्रदोस्त मुम्मत पासिफ जैसा कि आप जानते हैं कि नाइन्थ दौहम फॉस्ट यहर और सेकेंड के अट के इवतिहनात जो है वह वह कैसल हो चुके हैं यह साथ यह बात आप सब को मालूम हो चुका होगा कि इवतिहनात जो है वह मुकम हो चुके हैं तो कही सालों के बाद करने के लिए कौन सा फर्मूला इस त्यार होगा और कौन कौन सी कलास है कि किस फार्मूले से नेक्स्ट कलासु के लिए फर्ट पर्मूट हो जाएंगी यह मुकमल डिटेल मैं आपको इस वीडियो में दिखाओ गा तो स्मिपलीफास वा कमल बाच करना है इसको स्किप निकला ताकि आपको मालूम हो कि इसकी तमाम कलासे नहुंदाओं फास्ट यार और सेकेंड यार किस तरीक्या के फर्मॉला जाज से नेक्स्ट कलास में पर्मोट हो जाएंगी तो सिंप्ली वांस गें मेरी रिक्वेस्ट है कि आपने मेरे चैनल फ्री जाउब जलड को लाजमी सब्स्राइब का दें और साथ की डाला कन को लाजमी प्रेस का दें ताकि इसी तरह की निव और लेटेस्ट इंफरमेशन आपके पास असानी के साथ पहुंच के तो फ्रेश चलते अपने वीडियो के तरफ मैं आपको बताता हूं कि किस तरह प्रमोट होनी है और नाइन्थ, टेंथ, इलेवन और ट्वेम की कलासें किस फर्मूले के तहट नेफ्ट कलास में जाएगी तो अपनी वीडियो का घाथ कता है यहां पर मैं आपको बताता चलू कि इमतिहानात का फर्मूला तैका लिया गया है बोर्ड की जानब से तियार क नंबर्स के मताबिक नौं के भी नंबर दिये जाएगे मतलब कि नाइथ का इमतिहान जो लोक इस वाट नाइथ जो स्टुडेंट ने नाइथ का इमतिहान देना था और अब उनको नाइथ का इमतिहान लिया जाएगा और टैंथ का इमतिहान लिया जाएगा और जितने मार उनको नाइट में मिलके उनका मुकमल रिजार्ड कार्ड त्यार किया जाएगा और उसके बाद दोहम के तौलबा के मुताबिक इंतिहां जो तौलबा दोहम के इंतिहां दे चुके हैं उनके पेपर्ड जल्द जल्द मार्क किया जाएंगे अगर किसी बन्याद पर यहां पर मैं आपको बताता चलूँ के अगर किसी बन्याद पर मार्किंग शूरू ना हुसकी तो नहुम के हासल करदा नंबर्स की बन्याद पर दोहम के नंबर्स भी दिये जाएंगे और यह तरीका कार जो है वो दहम के लिए भी आप समझ लें कि जो तालब इन 9 के इमतियान दे चुके हैं और दहम के इमतियाना तो वो भी क्योंके दहम के पेपर मुकमल हो गयते हैं अगर उनके पेपर्स मास्क नहीं हुए तो वो नाइज के मताबिक नेक्स्ट कलास में वो चले जाएंगे और उसके बाद मैं आपको बताता चलो कि ये दोहम के मजूदा तौलबा के लिए प्रैक्टिकल का जो शडूल है क्योंके प्रैक्टिकल का इम्तिहान नहीं लिया जाएगा प्रैक्टिकल के कुल नंबर्स के निस्व तमाम तौलबा को बिला तफरीक दे जाएगा और जब के बवक्या निस्व मतलगा मदमूब की परसंटेज के इसाब से मकमल किया जाएगा यह इसाब जो मैंने आपको बता दिया है कि मकमल ये तरीकार होगा और उसके बाद ये आती है फास्ट एयर फास्ट एयर के मताब़क तमाम फास्ट एयर के मजुदा तौलबा को सेकंड एयर में परमोट किया जाएगा और सिर्फ सेकंड एयर के इंतिहनात लिये जाएंगे सेकंड एयर और उसके बाद सेकंड एयर के इंतिहनात के नंबर के मताब़क फास्ट एयर के नंबर भी उनको देखे जाएंगे और उसके बाद मैं आपको मज़िद सकी डेटेल्स बताए के फास्ट बाद के मुझाबगे कि नम्बर के मताबितर फास्ट यर के नमबर भी फैनल डियर्ट में शामिल गया जाएगे मतलब कि जो लोग अब फास्ट रीर का इंतिहान रिये थे और उसके बाद फास्ट य condemn जितने भी मास हासल कियें उसके साथ ही इनका अरजार्ड का पत्यार के जायदा और उसके बाद साकेंड आर की मजज़ोडा तौलबा का अमतिहान भी नहीं लिया जाएगा बलके उन्हें भी फर्स्ट यर की हासिल करदा परस्टेज के मताबिक नमबर दे कर यूनिवरस्टी दाखल के लिए एह समझा जाएगा प्रेक्टिकल इम्तिहान का शुर्बूल जो है वो दोहम की तरह होगा जो जितने भी प्रेक्टिकल उन्होंने दोहम के इम्तिहान में हा जाएगा जिसके शेडूल का एलान बाद में क्या जाएगा और उसके बाद यूनिवरस्टी अपना त्रिककार खोद करेगी तो ये थी न्यू और टेस्ट इंफरमेशन जो मैंने आपको बताई है कि किस तरह कलासें जो है प्रमोट होनी है नाइन्थ टेंथ इलेवन और ट बता दिये तो फ्रेंड मुमीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आएगी इसी तरह की न्यू और टेस्ट स्टुडेंट इंफरमेशन जाब इंफरमेशन और जनरल और इंफरमेशन के लिए आप मेरे चैनल फ्री जाब जालड को लादमी सब्स्राइब कर दें और साथी ब लेग झाल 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 चाल झाल झाल